हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास 11th का यूनिट नंबर 14 का वीडियो नंबर 12। तो बेटे ये 14वीं यूनिट का 12वां वीडियो है और इससे पहले 11 वीडियो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और कुछ समय बाद आई बटन में भी लिंक आ जाएगा, जहां आप यूनिट नंबर 14 को पूरा पढ़ सकते हो, समझ सकते हो और अपने सुंदर से नोट्स बना सकते हो, जो एग्जाम में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसी के साथ साथ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स का लिंक भी मिल जाएगा और आप पीडीएफ नोट्स के लिए टेलीग्राम पर भी सर्च कर सकते हो Kmd saharanpur. तो देखते हैं आज का हमारा टारगेट क्या है। आज बेटे हमें बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करना है। आज का हमारा टॉपिक है मृदा प्रदूषण या सॉइल पॉल्यूशन। तो आज हमें डिस्कस करना है मृदा प्रदूषण या सॉइल पॉल्यूशन। अब देखो मृदा किसे कहते हैं। सबसे पहली बात यह है कि मृदा या सॉइल का क्या मतलब है। हमारी जो पृथ्वी है उस पृथ्वी की जो सबसे ऊपर वाली परत है, सबसे ऊपर वाला लेयर जिसके ऊपर हम चलते हैं, तो सबसे ऊपर वाली परत को ही हम कहते हैं मृदा या मिट्टी या सॉइल। ध्यान रखना इस चीज का। तो मिट्टी का हम बहुत तरीके से प्रयोग करते हैं मृदा का, जैसे कृषि में हम प्रयोग करते हैं, ठीक है, खेती में प्रयोग करते हैं ना, मृदा ही तो यूजफुल है उसके लिए। तो मृदा की एक निश्चित संरचना होती है, यानी उसका कंपोजिशन होता है, उसका संगठन होता है निश्चित। तो मृदा की संरचना में होने वाले हानिकारक परिवर्तन को मृदा प्रदूषण कहते हैं। जो हमारी मिट्टी है, जो मृदा है, अर्थात धरती का जो सबसे ऊपर वाला लेयर है, उसकी संरचना में, उसकी संगठन में यदि कोई ऐसा परिवर्तन हो जाए जो जीव जंतुओं के लिए और पेड़ पौधों के लिए हानिकारक हो, तो ऐसे परिवर्तन को कहते हैं मृदा प्रदूषण। क्या कहते हैं? मृदा प्रदूषण। अब हम देखेंगे कि मृदा प्रदूषण के स्रोत क्या-क्या हैं, सोर्सेज, स्रोत या सोर्सेज। तो स्रोत में हम देखते हैं सबसे पहले नगरीय अपशिष्ट। नगरीय का मतलब यह है कि जिस स्थान पर भी लोग रहते हैं, फैक्ट्रीज हैं, उसे हम मान सकते हैं कि वो कोई नगर है। तो नगर से जो अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, अपशिष्ट का मतलब यूज करने के बाद जो शेष बचता है उसे अपशिष्ट कहते हैं। तो अपशिष्ट पदार्थों का धरती के ऊपर जब वे गिरेंगे, मृदा के ऊपर गिरेंगे, तो मृदा को वे क्या करेंगे? दूषित, क्योंकि वे मृदा में मिल जाएंगे, ठीक है, या उनमें से कुछ विशेष परमाणु या अणु मृदा में मिल जाएंगे, इसलिए मृदा को वे दूषित कर देंगे। नगरीय अपशिष्ट में आपको ध्यान रखना है, जैसे खाद है।
खेत में हम खाद का प्रयोग करते हैं, यहाँ खाद का मतलब है उर्वरक। तो उर्वरक जब खेत में प्रयोग करा तो वो उर्वरक भूमि में मिल जाएगा और जब धरती में मृदा में वो मिल जाएगा तो उसे प्रदूषित तो करेगा ही। फसल अवशेष, जो फसल से अवशेष हमें मिलते हैं, जैसे मान लो गेहूं की फसल है या चावल की अर्थात धान की फसल है, तो उसमें से आपने अनाज तो निकाल लिया अलग, और अनाज निकालने के बाद जो भी शेष बचता है उसे कहते हैं हम अवशेष। इसी तरीके से और भी बहुत सारी फसलें हैं जिनमें से अवशेष बचते हैं, तो उन अवशेष को यदि ऐसे ही भूमि के ऊपर आप डाल दोगे तो उससे भी मृदा प्रदूषण होगा, क्योंकि उसके डीकम्पोज होने में कुछ तो टाइम लगेगा ही ना। ऐसा तो है नहीं कि आपने आज अवशेष को खेत में डाल दिया आपने या कहीं भी डाल दिया और वो आज ही डीकम्पोज हो जाएगा। जब तक उसका डीकम्पोजिशन नहीं होने का, जब तक वो ख़त्म नहीं होगा, पूर्ण रूप से अपघटित नहीं होगा, जब तक तो वो भूमि के उस विशेष स्थान को प्रदूषित ही करके रखेगा। तो फसल के अवशेष भी ऐसे ही होते हैं जो मृदा प्रदूषण के लिए जिम्मेदार हैं। कोयले के टुकड़े, जो कोयला हम यूज़ करते हैं जलाने में या फिर फैक्ट्रीज में जो कोयला यूज़ होता है, वो कोयला जब धरती में गिरेगा, जब मृदा के ऊपर गिरेगा तो मृदा में कार्बन की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और ये भी मृदा को दूषित करता है। कूड़ा करकट, ये तो सबको पता ही है, कूड़ा करकट। कूड़ा करकट भी दो तरह का होता है, एक तो ऐसा होता है जो डिकम्पोज हो जाता है, जैव अपघटीय है जो कार्बनिक होगा, और एक ऐसा है जो जैव अनअपघटीय है, जो अपघटित कभी नहीं होगा। तो जो अपघटित हो जाता है वो तो थोड़े समय के लिए ही मिट्टी को दूषित करता है, पर जो जैव अनअपघट्य है अर्थात जो डिकम्पोज नहीं होता वो लंबे समय तक भूमि को दूषित रखता है। ठीक है, कागज, कागज भी ऐसा ही है, पर कागज डिकम्पोज हो जाता है तो लंबे समय तक भूमि को दूषित नहीं रखता। कार्डबोर्ड है, प्लास्टिक है, प्लास्टिक सबसे खतरनाक प्रदूषक है मृदा के लिए। ठीक है, मृदा प्रदूषण सबसे ज़्यादा जिम्मेदार प्लास्टिक ही है, रबर है, लेदर है, लेदर डिकम्पोज हो जाएगा, पर प्लास्टिक और रबर को डिकम्पोज होने में कई सौ साल लग जाएंगे। ठीक है, लेदर, कपड़ा, ईंटें, बजरी और धातु, विभिन्न प्रकार की धातुएं जो फैक्ट्रीज से निकलती हैं वे भी मृदा को क्या करती हैं, दूषित। कांच, नष्ट इमारतें, जो इमारतें नष्ट हो चुकी हैं वे भी मृदा को क्या करती हैं, दूषित। मृत जंतु, मरे हुए जंतु जब तक पूर्ण रूप से विघटित नहीं हो जाते, डिकम्पोज नहीं हो जाते, तब तक वो मृदा को दूषित ही रखते हैं। खराब फर्नीचर, जो फर्नीचर हम यूज़ कर लेते हैं और उसे फेंक देते हैं कहीं भी, जहाँ पर भी कूड़ा डंप किया जाता है पूरे शहर का, वहाँ हमने फर्नीचर फेंक दिया या किसी भी खाली जगह फेंक दिया, तो वो वहाँ मृदा को दूषित ही करता है। वाहन, ठीक है, वाहन का मतलब यहाँ है कि जो वाहन, जैसे आपको पता है कि पेट्रोल के वाहन का लाइफ होता है पंद्रह साल और डीजल के वाहन का लाइफ होता है दस साल। ठीक है, उसके बाद यदि आपके वाहन की कंडीशन अच्छी है तो आप उसे उसका रजिस्ट्रेशन में रीन्यूअल करा लोगे। ठीक है, फिर दोबारा से उसे रिन्यू करा लोगे। पर यदि आपका वाहन पूर्ण रूप से ख़राब हो चुका है और अब आपकी इच्छा नहीं है उसे दोबारा रिन्यू कराने की या उसे चलाने की, तो आप उसे कबाड़ी को दे दोगे और कबाड़ी क्या करेगा, उसमें से जो काम की चीज़ है वो तो निकाल देगा और बाकी चीज़ें वो डाल देगा जहाँ भी कूड़ा डंप किया जाता है जो उसके काम की नहीं है। तो ख़राब वाहन आपने देखे होंगे कि जो आपके पुलिस स्टेशन होते हैं उनके आसपास भी जो जब्त किए गए वाहन हैं वे बहुत सारी लगे होते हैं, उनके ढेर के ढेर, तो वे भी मृदा प्रदूषण के लिए बहुत जिम्मेदार हैं। रेडियो सक्रिय तत्व, जो रेडियो एक्टिव तत्व हैं जो फैक्ट्रीज से निकलते हैं या फिर और भी बहुत सारी जगहों से रेडियो एक्टिव तत्व निकलते हैं, जैसे हॉस्पिटल से भी निकलते हैं, जैसे बहुत सारी लेबोरेटरीज हैं वहाँ से भी। तो ये रेडियो सक्रिय तत्व जब मृदा में मिलते हैं तो ये भी मृदा को या मिट्टी को दूषित करते हैं। ध्यान रखोगे, ये भी मिट्टी को क्या करते हैं, दूषित। तो ये तो हुए नगरीय अपशिष्ट, जो नगरों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थ हैं, ये जिम्मेदार हैं मृदा प्रदूषण के। अब नगरीय अपशिष्ट के बाद हम बात करेंगे नंबर दो पर कीटाणुनाशक। जैसे आपका डीडीटी है, कीटाणुनाशक है, पर ये आप जब इसे प्रयोग करोगे डीडीटी को, ये कभी खत्म तो होता नहीं है। ऐसा ही बीएचसी है, बेंजीन हेक्सा क्लोराइड, जिसे आप कहते हो गैमक्सीन, ठीक है, ये भी कीट कीटाणुनाशक है या कीटनाशक है। ऐसा ही एल्ड्रीन है। तो ये जो कीटाणुनाशक हैं, ये जितना आप प्रयोग करोगे उतना आपने कर तो लिया प्रयोग, पर जितना आपने इसे मृदा में, मिट्टी में मिलाया, वो कभी खत्म नहीं होगा। और कभी खत्म नहीं होगा तो वो मिट्टी को दूषित करेगा लगातार। ठीक है, ये क्या है, डिकम्पोज नहीं होते, जैव अनअपघट्य हैं, इन्हें कोई जीवाणु अपघटित नहीं कर सकता, पूर्ण रूप से समाप्त नहीं कर सकता। अच्छा, सोडियम क्लोरेट, सोडियम आर्सेनेट, ये दोनों हैं शाकनाशी, शाकनाशी जिन्हें आप कहते हो वीडीसाइड्स, खरपतवार नाशी भी कह सकते हो। तो इनके प्रयोग में भी एक प्रॉब्लम यह है कि जब आप इन्हें प्रयोग करोगे, इन्हें मृदा में, भूमि में मिलाओगे, तो ये भी मृदा को दूषित ही करेंगे। शाक का तो नाश कर देंगे, खरपतवार को तो खत्म कर देंगे, पर ये भूमि को तो दूषित कर देंगे ना, मिट्टी को दूषित कर देंगे। उसके बाद है कार्बोमरकरी यौगिक। कार्बोमरकरी यौगिक का मतलब कार्बन और मरकरी का जो कंपाउंड है वो काम करता है कवकनाशी की तरह। कवक तो पता है आपको, फंगी या फंजाई भी कहते हैं इसे। तो बहुत सारी पेड़ पौधों में बीमारियां होती हैं कवक के कारण, यानी फंजाई के कारण या फंगी के कारण।
तो उनको ख़त्म करने के लिए फंगस इन्फेक्शन को या फंगल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए हम कार्बोमर्करी कंपाउंड्स का यूज़ करते हैं। और ये कवक को तो ख़त्म कर देंगे पर मृदा में मिल जाएंगे और मृदा में मिलके मृदा को क्या कर देंगे, दूषित। तो ये भी जिम्मेदार हैं मृदा प्रदूषण के लिए। और नंबर तीन पर जो प्रदूषक हमें पढ़ने हैं वे हैं औद्योगिक अपशिष्ट, यानी उद्योगों से, फैक्ट्रियों से निकलने वाले जो वेस्ट प्रोडक्ट हैं, अपशिष्ट हैं, वे भी बहुत हद तक जिम्मेदार हैं मृदा प्रदूषण के। जैसे आपकी जो मार्बल की फैक्ट्री होती है ना, जहाँ मार्बल बनता है, वहाँ से सफ़ेद रंग का पाउडर निकलता है और वो सफ़ेद पाउडर मिट्टी पर पड़ा रहता है दूर दूर तक फैक्ट्री। जहाँ जहाँ वो सफ़ेद रंग का पाउडर पड़ा रहेगा वहाँ वहाँ खेती तो हो नहीं सकती, पक्की बात है। इसी तरह सीमेंट उद्योग है, सीमेंट उद्योग के बहुत सारे अपशिष्ट, सीमेंट उद्योग से बहुत सारे ऐसे अपशिष्ट निकलते हैं, वेस्ट प्रोडक्ट, जो भूमि में जहाँ भी डलेंगे वहाँ भूमि को बिल्कुल बंजर बना देंगे एकदम। जैसे यहाँ नीचे लिखा है श्वेत चूर्ण, सफ़ेद रंग का पाउडर निकलता है मार्बल इंडस्ट्री से, सीमेंट इंडस्ट्री से, और वो जहाँ जहाँ भी धरती के ऊपर गिरेगा धरती को बिल्कुल ख़त्म करता चला जाएगा, अर्थात उसे बंजर कर देगा। और सीमेंट इंडस्ट्री से बहुत सारा एसिड भी निकलता है, बेस भी निकलता है, साइनाइड भी निकलते हैं केमिकल इंडस्ट्री से, और लेड निकलता है, कैडमियम निकलता है। ये सारे जितने भी वेस्ट प्रोडक्ट हैं अर्थात अपशिष्ट हैं फैक्ट्रियों से निकलने वाले, ये भूमि पर जहाँ भी पड़ेंगे वहाँ की भूमि बंजर हो जाएगी, यानी मृदा पूर्ण रूप से प्रदूषित हो जाएगी। तो इन्हें भी रोकने का उपाय हमें करना चाहिए ना, ठीक है। कैसे रोकना चाहिए उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। आते हैं नंबर चार पर, चौथा प्रदूषक क्या है मृदा के लिए, रेडियोधर्मी अपशिष्ट। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था कि जो बहुत सारी प्रयोगशाला हैं, लैब हैं, लेबोरेटरीज हैं, उनमें हम रेडियो एक्टिव पदार्थों के ऊपर बहुत प्रैक्टिकल करते हैं। और रेडियो एक्टिव पदार्थों के ऊपर आप प्रैक्टिकल करोगे प्रयोगशाला में तो वहाँ से बहुत सारा रेडियो एक्टिव वेस्ट निकलेगा, और वो रेडियो एक्टिव वेस्ट जहाँ जहाँ भी भूमि पर गिराया जाएगा वहाँ वहाँ भूमि बंजर हो जाएगी। जैसे द्वितीय विश्व युद्ध में हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए गए थे अमेरिका के द्वारा, तो जहाँ जहाँ परमाणु बम गिरे थे वहाँ रेडियो एक्टिव पदार्थों का बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को मिला और वो सारी भूमि हो गई कैसी, बंजर। तो रेडियोधर्मी अपशिष्ट जो होते हैं इन्हें हम लैब में इस्तेमाल करते हैं और जहाँ ये गिरेंगे वहाँ भूमि बंजर हो जाती है। इसी तरह आपके जो अस्पताल हैं, हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ से भी रेडियोधर्मी अपशिष्ट अर्थात रेडियो एक्टिव वेस्ट निकलते हैं और वो भी भूमि को क्या कर देते हैं, बंजर, जहाँ जहाँ भी वो गिरेंगे आसपास। तो हॉस्पिटल्स जहाँ बहुत ज़्यादा पेशेंट्स का ट्रीटमेंट होता है उसके आसपास की भूमि बंजर हो जाती है।
परमाणु भट्टियां, परमाणु भट्टियों से भी निकलते हैं। परमाणु भट्टी तो पता है आपको, परमाणु भट्टी दो तरह की होती है। एक तो परमाणु भट्टी ऐसी होती है जहां परमाणु ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है बिजली बनाने के लिए, ठीक है, उसे आप कह सकते हो परमाणु पावर प्लांट, ठीक है, एटॉमिक पावर प्लांट या न्यूक्लियर पावर प्लांट, नाभिकीय तो ऊर्जा गृह। तो एक तो परमाणु भट्टी ऐसी होती है जहां परमाणु ऊर्जा का प्रयोग अर्थात नाभिकीय विखंडन का प्रयोग किया जाता है बिजली बनाने के लिए, ठीक है, विद्युत ऊर्जा के उत्पादन में। और एक परमाणु भट्टी ऐसी होती है जिसमें एक रेडियो एक्टिव पदार्थ को दूसरे रेडियो एक्टिव पदार्थ में बदला जाता है। तो दोनों ही तरह की परमाणु भट्टियों से रेडियो एक्टिव अपशिष्ट हमें मिलता है, यानी रेडियो एक्टिव वेस्ट हमें मिलता है। और वो रेडियो एक्टिव वेस्ट परमाणु भट्टी के आसपास का जितना भी भूमि होगी उसमें फैला दिया जाएगा और वो भूमि सारी कैसी हो जाएगी, बंजर, ठीक है। उसके बाद परमाणु बम, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम का प्रयोग किया गया था खुले तौर पर एकदम। तो परमाणु बम या नाभिकीय विखंडन या नाभिकीय संलयन, नाभिकीय संलयन से बनता है हाइड्रोजन बम, ध्यान रखना, नाभिकीय विखंडन से बनता है हाइड्रोजन सॉरी परमाणु बम, और हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन से बनता है। हाइड्रोजन बम का एक सबसे बड़ा उदाहरण है सूर्य। सूर्य जो हमारा सूरज है, सन है, वो एक हाइड्रोजन बम ही है। तो हाइड्रोजन बम परमाणु बम से कई हजार गुना ज़्यादा खतरनाक होता है। मैं आपकी नॉलेज के लिए बता सकता हूँ कि जब आप दीपावली पर कोई एक पटाखा लाते हो छुटाने के लिए, तो वो मान लो आपका इतना बड़ा पटाखा है जो पाँच दस रुपए का आता है, तो उस बारूद को छुटाने के लिए आपको एक छोटा बारूद पहले जलाना पड़ता है, जो जिसे आप कहते हो माचिस की तिल्ली। माचिस की तिल्ली भी एक बारूद है, पर वो बहुत कम स्लो है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, क्योंकि उसमें बारूद की मात्रा बहुत कम है। तो माचिस की तिल्ली आपने जलाई, फिर आपने उस बुलेट बम को जलाया, ठीक है। तो एक छोटे बारूद अर्थात माचिस की तिल्ली को पहले आपको जलाना पड़ेगा, जिससे एक बड़ा बारूद अर्थात बुलेट बम स्टार्ट होगा। ठीक इसी तरीके से यदि आपका दिमाग ठीक स्थिति में है तो आप समझ जाओगे, परमाणु बम हाइड्रोजन बम के लिए माचिस की तिल्ली है। अर्थात हाइड्रोजन बम को जब आपको स्टार्ट करना है तो परमाणु बम उसका ट्रिगर है। यदि परमाणु बम को आप स्टार्ट करोगे तभी हाइड्रोजन बम स्टार्ट हो पाएगा। इससे साफ पता चलता है कि हाइड्रोजन बम परमाणु बम की तुलना में कई हजार गुना ज़्यादा खतरनाक है।
ठीक है, हाइड्रोजन बम का उदाहरण मैंने क्या बताया आपको, सूर्य, सन। तो आपको ध्यान रखना है कि जो परमाणु बम जहां भी विस्फोट किया जाता है परमाणु बम का या हाइड्रोजन बम का, वहां बहुत सारा रेडियो एक्टिव वेस्ट निकलता है। और वो रेडियो एक्टिव वेस्ट क्या करता है, जहां जहां भूमि पर गिरेगा वहां वहां सारी भूमि को बंजर कर देगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ नंबर पाँच पर लिखा हुआ है मृदा कंडीशनर। मृदा कंडीशनर कुछ विशेष प्रकार के पदार्थ होते हैं, जैसे यहाँ एग्जाम्पल लिख रखा है आर्सेनिक, ठीक है, PB, lead, mercury, cadmium etcetera. ये जो है भूमि में किसी विशेष तत्व की मात्रा बढ़ाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। पर इनसे एक प्रॉब्लम होती है कि जो भूमि है उसकी ऊपर की जो परत है, यानी मिट्टी की सबसे ऊपर वाली परत जो है चमकदार हो जाती है और खराब हो जाती है, बिल्कुल खराब। खराब का मतलब बंजर। तो मृदा कंडीशनर यदि हम प्रयोग करेंगे, इन तत्वों का हम प्रयोग करेंगे भूमि में, तो हमारी मिट्टी जो है, हमारी मृदा क्या हो जाएगी, बंजर हो जाएगी और ऊपर से सफ़ेद रंग की दिखाई देगी हमें, सफ़ेद रंग की चमकदार परत बन जाती है मिट्टी के ऊपर। ठीक है, सफ़ेद रंग की चमकदार परत। अब हम बात करेंगे छठा प्रदूषक है मृदा भस्मीकरण। हम क्या करते हैं कि मिट्टी में किसी विशेष लवण की मात्रा बढ़ाने के लिए मृदा भस्मीकरण का प्रयोग करते हैं। मृदा भस्मीकरण से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि क्या है इसका मतलब। इसका मतलब यही है जो नीचे लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है लवणों की सांद्रता बढ़ाने की विधि। आपकी जो मिट्टी है, मृदा है, उसमें किसी विशेष लवण की सांद्रता आपको बढ़ानी है, तो उस विशेष लवण की सांद्रता बढ़ाने के लिए जिस विधि का हम प्रयोग करते हैं उसे कहते हैं मृदा भस्मीकरण। और मृदा भस्मीकरण से उस लवण की सांद्रता तो बढ़ जाती है, पर हमारी जो मृदा है वो हो जाती है बंजर। कैसी हो जाती है? बंजर हो जाती है। तो मृदा भस्मीकरण का भी दूरगामी परिणाम यही है कि ये मृदा प्रदूषण के लिए एक बहुत बड़ा जिम्मेदार है। तो ये सारे जिम्मेदार हैं, अर्थात प्रदूषक हैं मृदा के लिए। अब हम समझेंगे कि मृदा प्रदूषण को रोकने के क्या-क्या उपाय हैं, नियंत्रण के क्या-क्या उपाय हैं, किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। नंबर एक, घरेलू अपशिष्ट पदार्थों का पुनर्चक्रण। पुनर्चक्रण आपको पता है रिसाइकलिंग, रिसाइकलिंग को ही तो कहते हैं पुनर्चक्रण, यानी उस पदार्थ को डिकम्पोज करके फिर दोबारा से नया रूप दे देना। ठीक है, तो घर से या फैक्ट्री से या कहीं से भी, नगर से जितना भी अपशिष्ट आपको मिलता है, यानी कूड़ा करकट जो भी घरों से निकलता है, उसका पुनर्चक्रण होना चाहिए, यानी उसे दोबारा रिसाइकल करना चाहिए और उसे प्रयोग करने लायक बनाना चाहिए, ना कि भूमि के ऊपर, मृदा के ऊपर ऐसे ही डाल देना चाहिए। तो इसकी रिसाइकलिंग होनी चाहिए। आपने देखा होगा कि बहुत सारे कबाड़ी ऐसे होते हैं जो गलियों में, सड़कों पर घूमते रहते हैं। कोई तो पन्नियाँ इकट्ठा कर रहा, कोई बॉटल्स इकट्ठी कर रहा प्लास्टिक की, और कोई जो है लोहा इकट्ठा कर रहा है। हाथ में आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे भी हैं, एक डंडा सा होगा उनके पास बड़ा सा, और उसमें नीचे ज़्यादा पावरफुल मैग्नेट्स लगी होंगी, चुंबक, और वे उसे जो है धरती के ऊपर ले जाते हैं ऐसे ही खींचते हुए। तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्या चिपक जाता है, लोहा, निकल जहाँ भी होगा। तो इस तरीके से जितने ये जो कबाड़ी है ना, ये भी हमारे लिए हमारे पर्यावरण को बचाने का कार्य ही कर रहे हैं। यदि हमारे क्षेत्र में कोई कबाड़ी नहीं होगा तो वो जो पन्नियाँ इधर उधर फैली हुई हैं, प्लास्टिक की बॉटल्स हैं, प्लास्टिक का और सामान है जो हम घरों से फेंक देते हैं, उन्हें इकट्ठा कौन करेगा और इकट्ठा करके उन्हें फैक्ट्रियों तक कौन पहुंचाएगा जहां उनकी रिसाइकलिंग होगी। तो इनका भी तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। और यदि हम इन चीज़ों को इस तरीके से बाहर फेंकना अपने आप ही बंद कर दें, अपने आप ही बाहर फेंकना बंद कर दें, तो शायद ज़्यादा अच्छा होगा हमारे देश के लिए भी और हमारी इस संसार के लिए भी। मृदा प्रदूषण को रोकने का एक बहुत अच्छा तरीका यह है कि हमें वेस्ट प्रोडक्ट को ऐसे ही नहीं फेंकना चाहिए। हमें देखना चाहिए कौन सी चीज़ डिकम्पोज हो जाएगी और कौन सी चीज़ डिकम्पोज नहीं होगी। जो डिकम्पोज नहीं होती है उसकी रिसाइकलिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ घरेलू अपशिष्ट पदार्थों का पुनर्चक्रण ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा। उसके बाद नंबर दो पर वृक्षारोपण। जितने ज़्यादा आप पेड़ लगाओगे उतना ज़्यादा मृदा प्रदूषण को होने से रोकोगे, ये बात बिल्कुल पक्की है। क्योंकि मृदा प्रदूषण, पेड़ पौधे जो हैं वो क्या करते हैं आपको पता है, वातावरण को शुद्ध करने का काम करते हैं पेड़ पौधे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ हमें लगाने चाहिए मृदा प्रदूषण को रोकने के लिए, क्योंकि वे भूमि की उपजाऊ क्षमता को बनाए रखते हैं। नंबर तीन, औद्योगिक अपशिष्ट का उपचार। जो फैक्ट्रीज से वेस्ट प्रोडक्ट अर्थात अपशिष्ट निकलता है उसका पहले उपचार होना चाहिए और उपचार होने के बाद ही उसे भेजना चाहिए आगे, जहां भी आप उसे डालना चाह रहे, जहां भी डंप करना चाह रहे, पर पहले उसका उपचार होना जरूरी है। उसमें से हानिकारक पदार्थों को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद नंबर चार, जैविक खाद को बढ़ावा। जैविक खाद मतलब आपको पता है ना, जैविक खाद जिसे हम कहते हैं बायो फर्टिलाइजर। तो जैविक खाद को हमें बढ़ावा देना चाहिए। जो रासायनिक उर्वरक हैं उनके ऊपर जो है उनका प्रयोग धीरे धीरे कम करना चाहिए। मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि केमिकल फर्टिलाइजर को एकदम से बंद कर दो। मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था आपको कि यदि हम केमिकल फर्टिलाइजर को, मान लो हमारे देश में हमारे प्रधानमंत्री एक आदेश निकाल दें कि कल से, ठीक है, शाम को आठ बजे वे आ जाए टीवी स्क्रीन पर सबके सामने कि आज रात बारह बजे से केमिकल फर्टिलाइजर का यूज़ करना बिल्कुल बंद है। यदि ऐसा आदेश उन्होंने निकाल दिया ना, तो यूँ समझ लो कि अगले साल तक हमारे देश में हालत बहुत ख़राब हो जाएगी, एक साल बाद ही। क्यों हो जाएगी? क्योंकि यदि एकदम हम केमिकल फर्टिलाइजर को यूज़ करना एकदम से बंद कर देंगे तो हमारा जो प्रोडक्शन है खेतों का, जो हमारी फसल है, उसका प्रोडक्शन जस्ट 50 परसेंट से 60 परसेंट तक गिर जाएगा। और प्रोडक्शन जब 60 परसेंट तक गिर जाएगा, जहां 100 परसेंट प्रोडक्शन हमें मिल रहा था, अनाज हम ज़्यादा पैदा कर रहे थे, वहीं हमें 40 परसेंट मिलेगा, वो 60 परसेंट का हमें नुकसान हो जाएगा और पूरे देश में खाने की कमी हो जाएगी। और आपको पता है कि हमारा देश तो एक कृषि प्रधान देश है, भले ही टेक्नोलॉजी कितनी बढ़ रही हो, पर भारत एक कृषि प्रधान देश है, इस चीज़ का ध्यान रखना। यहाँ का जनजीवन मुख्य रूप से कृषि के ऊपर ही डिपेंड है। यदि हम टेक्नोलॉजी को कितनी ही बढ़ा दें और खाने के लिए हमें अनाज ना मिले तो प्रॉब्लम हो जाएगी ना, हो जाएगी प्रॉब्लम। तो हमारा देश तो कृषि प्रधान देश है, तो हमें तो भूमि, कृषि और मृदा प्रदूषण पे विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारा देश ही कृषि प्रधान देश है। हम ही तो हमें तो अपनी भूमि को उपजाऊ रखना पड़ेगा, ठीक है। तो यदि एकदम से आदेश आ जाए कि 100 परसेंट बैन है केमिकल फर्टिलाइजर, रासायनिक उर्वरक, तो समझ जाओ कि देश का भट्टा बैठने वाला है अगले साल तक, जैसा कि श्रीलंका के साथ हुआ है। श्रीलंका में यही तो सबसे बड़ी गलती हुई। श्रीलंका का जो राजतंत्र था, वहाँ से जो है सरकार ने एकदम आदेश निकाल दिया कि 100 परसेंट बैन है केमिकल फर्टिलाइजर पे। और जब उन्होंने 100 परसेंट बैन करा तो आज स्थिति देख लो श्रीलंका की कितनी ख़राब है, खाने की कितनी कमी है, नहीं तो चावल का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा था वहाँ। तो जैविक खाद को हम एकदम से यूज़ ऐसा नहीं कर सकते कि आज हमने रासायनिक खाद बंद करा और जैविक खाद बनाना शुरू कर दिया, इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो आप बायो फर्टिलाइजर को धीरे धीरे यूज़ करना सीखो कि किस तरीके से उसका यूज़ हम करते हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर में इस चीज़ को बहुत डिटेल में पढ़ाया जाता है एग्रीकल्चर में। अब अगला तरीका है कीटनाशकों के प्रयोग पर रोक। जो हमारे कीटनाशक हैं इनके प्रयोग पर भी रोक लगनी चाहिए। रोक का मतलब लिमिटेड प्रयोग करना चाहिए कीटनाशकों का।
रोक से तात्पर्य यहाँ ये नहीं है कि आप हंड्रेड परसेंट रोक लगा दोगे जितने भी कीटनाशक हैं उनके ऊपर। यदि आपने सौ परसेंट रोक लगा दी तो आपको पता है फिर प्रोडक्शन घट जाएगा हमारा। तो हमें यूं भी तो देखना है कि जनसंख्या कितनी तेज़ी से बढ़ रही, और जनसंख्या इतनी तेज़ी से बढ़ रही तो खाना कितना चाहिए लोगों को, तो खाना ज़्यादा चाहिए तो हम कैसे केमिकल फर्टिलाइज़र को एकदम हंड्रेड परसेंट बैन कर दें और कैसे कीटनाशकों को हंड्रेड परसेंट बैन कर दें। इसका तो एकमात्र तरीका यो है, सारी समस्याएं जितनी भी है ना इस संसार की, उन सारी समस्याओं का एक ही तरीका है सिर्फ हल करने का, आप जनसंख्या के ऊपर नियंत्रण कर दो बस। यदि जनसंख्या नियंत्रित आपने कर दी तो हमारी दुनिया की सारी समस्याएं ऑटोमेटिकली हल हो जाएंगी, ये बात बिल्कुल पक्की है। जनसंख्या कंट्रोल करो और सारी समस्याओं का हल पाओ, चाहे कोई सा भी प्रदूषण हो, चाहे कोई सी भी समस्या हो, जैविक समस्या हो, भौतिक समस्या हो, रासायनिक समस्या हो, आर्थिक समस्या हो, सारी समस्याओं का हल निकल जाएगा यदि जनसंख्या नियंत्रित होगी तो। ठीक है, तो मेरे हिसाब से गवर्नमेंट को इस बारे में सोचना चाहिए और जल्दी से जल्दी डिसीजन लेना चाहिए जनसंख्या नियंत्रण के ऊपर। ठीक है, तो आज तो हम इतना ही डिस्कस करेंगे, बाकी डिस्कस करेंगे कल। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो और अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते रहो। एक बात का ध्यान रखो कि जब हम किसी भी टॉपिक को डिस्कस करते हैं तो बीच-बीच में जहां आपको लगता है वहां आपको स्क्रीनशॉट ले लेने चाहिए, और स्क्रीनशॉट ले लो, या फिर सबसे अच्छा तरीका होता है वीडियो को पोज कर लो और पोज करके लिख लो अपनी नोटबुक में। हैंड रिटन नोट्स जो आपके हाथ से लिखे गए होंगे वे सबसे बेस्ट होते हैं, ध्यान रखना। ठीक है, तो thank यू very much for watching this video. Okay, bye.